Hi friends, welcome to archhiisworld. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल archhiisworld में। कैसे हैं आप सभी लोग? आए हो बहुत ही मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वेजिटेबल्स मैगी के। बहुत ही आसान तरीके से हम इस रेसिपी को बनाने वाले हैं और आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा इस रेसिपी को खाने में। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते और इस चटपटी सी मैगी की रेसिपी को कर लेते हैं स्टार्ट। लेकिन स्टार्ट करने से पहले कर देना है आपको छोटा सा काम कि इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल बनता है। तो चलिए अब मैगी को कर लेते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले तो मैंने मैगी के यहाँ पे दो पाउच लिए हैं, मतलब दो दस दस वाले जो पैकेट आते हैं मैगी के, उनका यूज़ किया है हमने बनाने के लिए। मैं मैगी के क्लिप जो है वो ऐड नहीं कर पाई, उसके लिए सॉरी। तो एक बाउल के अंदर मैंने इतना पानी लिया है जिसके अंदर ये मैगी जो है अच्छे से डिप हो जाए और इसके अंदर मैंने एक चुटकी नमक और एक चुटकी लाल मिर्च का यूज़ किया है और इसको हम उबलने के लिए रख देंगे। और दूसरी तरफ जो हम इसमें सब्जियां डालने वाले हैं वो दिखा देती हूँ। एक टमाटर है, एक प्याज है, कुछ मटर के दाने हैं, एक शिमला मिर्च है और पाँच से छः हरी मिर्च है। इन सभी को हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है और जो भी सब्जियां आपको पसंद है उन सभी सब्जियों का आप यूज़ कर सकते हैं इस मैगी को बनाने में। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कोई भी मसाला नहीं डाला है, बस एक चुटकी नमक और एक चुटकी जो है वो लाल मिर्च पाउडर है। और इसको बस हमें एक उबाल आने देना है अच्छी तरीके से, जिससे कि मैगी जो है वो हमारा थोड़ा सा गल जाए बस। तो तीन से चार मिनट के अंदर मैगी जो है ये अच्छे से उबल जाएगी और इतनी देर में जो हम दूसरी तरफ फ्राई पैन को रख देते हैं गर्म होने के लिए। और जैसे फ्राई पैन गर्म हो जाएगा तो रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है मैंने इसके अंदर। इसके अंदर हमने डाल दिया है प्याज और शिमला मिर्च एक साथ मैंने कट किया था वो डाल दिया है और इसको थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। और जब तक सॉफ्ट होता है तब तक दूसरी तरफ देखिए मैगी जो है वो हमारी अच्छे से उबल चुकी है। और यहाँ पर जैसे ही हमारा प्याज और शिमला मिर्च थोड़ा सा सॉफ्ट होता है तो उसके अंदर मैंने टमाटर और हरी मिर्च एक साथ कट किया था वो डाल दिया है। और इसको अच्छे से हमें चलाना है जब तक इसके अंदर से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए, ऑयल नज़र ना आने लगे। और गैस की फ्लेम हमने मीडियम से हाई के बीच में रखी है। तो दो से तीन मिनट के अंदर हमारा तड़का जो है वो बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं तड़का जो है बहुत अच्छे से भून चुका है। तो मैं मटर के दाने इसके अंदर डाल दूँगी और एक से डेढ़ मिनट तक इसको चलाऊँगी, क्योंकि सफल वाले मटर हैं तो इनको गलने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता। और फ्रेंड्स, आप इसके अंदर अपनी पसंद की कोई भी सब्जियों का यूज़ कर सकते हैं। तो ये मटर के दाने डालने के बाद मैंने इसमें दो पाउच जो है वो मैगी मसाले का डाल दिया है, देख सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बाकी के मसाले। तो नमक डाल देना है हमें थोड़ा सा स्वाद के अनुसार जितना हमें चाहिए। और आधा चम्मच जो है लाल मिर्च पाउडर, एक चुटकी हल्दी पाउडर, ताकि सब्जियां जो है हमारी अच्छे से गल जाए और अच्छा सा प्यारा सा कलर आ जाए सब्जियों का। तो इसको डालने के बाद इस ढक के पका देंगे हम एक से डेढ़ मिनट तक। और हमारे मटर के दाने जो है देख सकते हैं अच्छे से गल चुके हैं।
तो बस अब हम इसके अंदर जो हमने मैगी उबाल के रखे थे ना, वो डाल देना है। हल्का सा पानी था उसके अंदर और मैगी थी उबली हुई तो इसको डाल देना है और मैगी को अच्छी तरीके से ड्राई होने देना है। गैस की फ्लेम हम मीडियम से हाई के बीच में रखेंगे और अच्छे से इसको मिला देंगे ताकि मैगी के ऊपर भी सारे मसालों का टेस्ट और कलर जो है वो बहुत अच्छे से आ जाए। और फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ज़्यादा खाने में अच्छी लगती है तो एक बार से आप मैगी को इस तरीके से बना के ज़रूर इसका टेस्ट लें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए आप इसमें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं इसके अंदर गाढ़ापन आने लगा है और बिल्कुल ये ड्राई हो जाएगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इसको बनने में एक से डेढ़ मिनट का वक्त और लगेगा और हमारी मैगी जो है वो बन के बिल्कुल तैयार है। तो अगर कभी भी रात में डिनर के वक्त आपको कुछ खाने का मन ना करे या कुछ हल्का फुल्का सा खाने का मन करे तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप अकेले हैं और खाना बनाने का मन नहीं है तब भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। देखने में जितनी ज़्यादा कलरफुल और टेस्टी है फ्रेंड्स, खाने में भी उतनी ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। और अगर मैगी की ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको कैसी लगी है रेसिपी। तो जब तक आप मैगी को टेस्ट करते हैं ना, मैं करती हूँ एक नई रेसिपी की तैयारी। बहुत जल्द मिलती हूँ आप लोगों के साथ एक नई और प्यारी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।